Welcome back to meri duniya and beauty tips. मैं Puja rao आज फिर से Sachin राज परिवार की ना कंट्रोवर्सी लेके आ गई हूँ आपके सामने। आप लोग देख ही रहे हैं यूट्यूब पर जो कंट्रोवर्सी मची है, इसका सच क्या है, झूठ क्या है, आप सबके सामने ही है। जो भी सच है ना
समझ रहे हो? समझ रहे हो आप? समझ रहे हो ना?
गाइस, आप लोग के सामने बहुत जल्दी ही आने वाला है। और मैं आप लोग से बार बार ना रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि किसी एक पक्ष को ना सुनकर आप दूसरे पक्ष को गाली मत दीजिए। और मेरा ना आप लोग से एक भी, मैंने कभी ये नहीं कहा है कि Manisha गलत है, लेकिन गाइस मेरा एक ही चीज़ है आप लोग से बोलना चाहती
कौन है ये लोग? कहाँ से आते हैं ये?
तो sumitmahal जैसे और Manisha जैसे लोग ना कहाँ से आते हैं पता नहीं चलता है गाइस कि ये लोग कहाँ से आते हैं, किधर से आते हैं, किधर से टपकते हैं। और Manisha जैसी तो और भी वाइफ, मुझे सोच सोच के सर में दर्द हो गया कि ये जो Manisha रानी है ये डेढ़ साल से क्यों चुप थी। अगर इनको अत्याचार हो रहा था, इनके ऊपर टॉर्चर हो रहा था, तो मैं अभी भी यही बात बोल रही हूँ कि इन्होंने पहले अपनी सासू माँ और अपनी देवरानी से क्यों नहीं बोला। और गाइस मैं एक चीज़ और आपको बताने वाली हूँ कि ये जो भी इनके चैट लीक हुए हैं, Sachin जी के जो भी चैट लीक हुए हैं, उसमें आप लोगों ने देखा होगा कि जगत दीदी को ना, मतलब आप समझिए तो उनको बोला ही जा रहा है, और एंगेजमेंट के बाद का ही चैट क्यों लीक किया गया, उसके पहले का चैट क्यों नहीं लीक किया गया, उसके बाद का ही सब चैट लीक किया गया है। और इसमें जितना कुछ पता चल रहा था ना, सामने वाली पार्टी इनको एम सी बी सी, माँ की गाली, बहन की गाली, लेकिन ये जो Sachin जी हैं ना गाइस, इतने प्यार में पगलेट हो गए थे कि जान बाबू सोना किए जा रहे थे, लेकिन सामने से ना वो इनको इतना गाली दे रही थी, इतनी धो रही थी, ये आपको देखने को मिल रहा है। तो क्या इसका हम लोग ये मतलब समझ ले कि कहीं ना कहीं Sachin जी उनको भी ब्लैकमेल कर रहे थे कि आप हमसे बात कीजिए नहीं तो हम ऐसा कर लेंगे, या बात कीजिए वैसा कर लेंगे, जैसे वो Manisha के साथ करते हैं। क्योंकि आप सबको पता ही है कुछ दिन पहले ना अप्सरा आंटी को भी और अपनी बहन को भी जब वो भोपाल से उनको लताड़ के बेइज्जती करके भेज दिया गया था घर ना, तो उन्होंने कोई मेडिसिन खा लिया था, तो वहाँ पे इनकी माँ और बहन ने ना दोनों ने जगत दीदी के भाई को ना फ़ोन किया था ये बोलने के लिए कि आपकी बेटी मैंने नेहा मतलब जो भी है जगत दीदी, उनसे उनका बात करवा दिया जाए, नहीं तो वो कुछ कर लेंगे ये वो वगैरह वगैरह। तो कहीं ना कहीं मुझे लग रहा है कि अब Manisha के साथ भी कुछ ऐसा डेढ़ साल से किया जा रहा था जिसके कारण वो नहीं बोल रही थी। और देखिएगा इसमें ये नहीं कह रही हूँ कि Manisha गलत है, लेकिन मैंने Manisha को बहुत सारा ऑप्शन दिया था कि Manisha अगर चाहती तो अपनी सीढ़ी पर तेल गिरा देती और ना आ, उनको जगत दीदी को वहाँ से फिसला सकती थी, और भी बहुत सारे ऑप्शन थे उसके पास, वो कर सकती थी। एटलीस्ट और कुछ नहीं तो दो चार थप्पड़वा तो लगा ही सकती थी, लेकिन पता नहीं Manisha के अंदर कितनी सहन शक्ति थी। जैसे Sachin के अंदर इतना सहन शक्ति थी कि एक ही बेड पे रहने के बाद भी गाइस Manisha को टच नहीं करता था, Manisha को छूता नहीं था, Manisha का संग बेबी का प्लानिंग नहीं करता था। वैसे Manisha के पास भी सहन शक्ति था गाइस कि डेढ़ साल से ये जानते हुए कि सामने वाली हमारी सौतन है, फिर भी उनके शादी में सज के धज के साड़ी पहन कर चली जाती थी। तो हमें सोच सोच के ना बहुत चिंता हो रहा था गाइस कि कैसी है, मतलब सच में कैसी। अगर एंगेजमेंट में तो सिर्फ एक ही चीज़ सोच रही हूँ गाइस कि अगर एक जगह दीदी का एंगेजमेंट में Sachin जी को रोक लिया गया होता, अगर एंगेजमेंट सही सही हो जाता, चिन्नू कुछ नहीं करता, तो क्या ये जो साड़ी लहंगा गुड़िया जड़िया पहन के इनके शादी में डांस भी करती हैं, आज है सगाई सुन लड़की के भाई जरा नाच के हमको दिखा, कि मेरी गल मान जा, ये भी हो सकता था। और गाइस हम इस वीडियो में ना वॉइस ओवर कर रहे हैं क्योंकि हम थोड़ा थक गए हैं, मेंटली थक गए हैं ये Sachin Manisha का कंट्रोवर्सी देख देख के, क्योंकि जो सच है इंसान बोल नहीं सकता और जो झूठ है वो पड़ोस नहीं सकता। बस हमारा भी कुछ कंडीशन ऐसे ही हो गया है गाइस। और ये जो कुछ भी सोशल मीडिया पर चल रहा है ना, आप लोग प्लीज़, और हम बार बार बोल रहे हैं, जो भी ना क्या नाम है, Manisha के शुभ चिंतक है ना, वो ये प्रे कीजिए कि sumitmahal से ना उनकी शादी हो जाए। क्योंकि देखिए गाइस, और sumitmahal के बारे में मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि sumitmahal से ना अच्छा इंसान आपको दोबारा नहीं मिलेगा। अगर ना, अगर जगत दीदी को ये नहीं मिलते हैं ना तो बहुत अच्छी चीज़ खो देंगी जगत दीदी, क्योंकि sumitmahal ना बहुत डिसेंट इंसान है। पता नहीं उसके पास पैसा कितना है नहीं है, मैंने जितने भी उसके वीडियो देखे हैं ना, आज के ज़माने में भी वो बहुत ज़्यादा ना धार्मिक टाइप का इंसान है। मुझे तो लग रहा है गाइस ये कहीं ज़्यादा ही धार्मिक तो नहीं है ना उनके संग, और, और जगत दीदी सोची होंगी शादी उनके संग कर लेते हैं और रोमांस Sachin के संग, कुछ ऐसा तो कंडीशन नहीं था गाइस। ये सिर्फ मजाक था, आप समझ ही सकते हैं। मुझे लग रहा है ना गाइस वो इतना अच्छा ना बंदा है शायद गाइस, sumitmahal ना इतना अच्छा बंदा है। आज आप उसके दूसरे चैनल पे ब्लॉग देख लीजिएगा, उसकी भाभी डाली है ब्लॉग, वो गया हुआ है, उसका पूरा परिवार ना भगवान के पास गया है। एक श्याम जी का ना पूजा हो रहा है, वहाँ पे गए हैं फुल फैमिली, उनकी बहन, उनकी मम्मी और सब लोग ना मिलकर वहाँ पे पूजा पाठ कर रहे हैं। इन लोगों को देख कर ना गाइस मन को थोड़ा शांति मिला और ये लोग भी ना भगवान से ही मना रहे हैं। क्योंकि देखिए गाइस ये लोग सोशल मीडिया पे हैं, ऐसा नहीं कि सोशल मीडिया पे नहीं है, लेकिन ऐसी एक बहू को अपनाना उनके लिए बहुत बड़ी बात हो जाएगी ना। मुझे नहीं लगता है Sachin ने जो किया ना सही किया, उनको थोड़ा शांत होना चाहिए था, एक लड़की का घर बस जाने देना चाहिए था। आखिर इससे क्या मिल गया, कुछ नहीं मिला, और फिर उसका शादी टूट गया और बाकी इससे इस प्रपंच को रच के किसी को कुछ भी नहीं मिला गाइस, कुछ भी नहीं मिला। और Manisha को भी ना सिर्फ दर्द मिला है। क्योंकि देखिए गाइस, अगर जो चीज़ सोशल मीडिया पर नहीं होता ना तो Manisha शायद उस चीज़ को भूल जाती, लेकिन जो चीज़ सोशल मीडिया पर दिख रहा है, आप खुद सोचो ना, जो चीज़ सोशल मीडिया पर दिख रहा है, चैट दिख रहे हैं, ब्लॉग देख रहे हैं, कॉल रिकॉर्डिंग दिख रहे हैं, तो एक वाइफ के लिए भूलना ना कितना मुश्किल होगा। उस समय जब भी वो चाहेगी भूलने के लिए ना, कोई ना कोई वीडियो, कोई ना कोई reaction चैनल का वीडियो, कोई ना कोई उसके सामने आएगा ही आएगा। और जगत दीदी के बारे में मैं आप लोग से एक ही बात बोलना चाहती हूँ, उनकी बुराई यही है ना गाइस, उनकी गलती जगत दीदी यहीं पे फंस गई है ना कि उन्होंने बहुत घमंड में ना बाकी सारे लोगों को ना लताड़ा है पहले, और आज जब उनकी ऐसा कंडीशन हो गया है ना कि वो बोलना चाहते हैं कि आप मेरा हेल्प करो, आप मेरा हेल्प करो, तो कोई ना उनका हेल्प ही नहीं कर रहा है। बस कंडीशन वही है कि आज उनका ना, उनका ही एरोगेंट, कुछ दिन पहले वो reaction चैनल वाले को स्ट्राइक दे रही थी, कुछ दिन पहले वो किसी को बोली थी कि तुम्हारे में भाई बहन का मतलब गंदा होता है, हमारे में नहीं होता है। तो आज यही सब चीज़ ना उनके ऊपर इतना भारी पड़ गया है कि उनके साथ देने वाला कोई नहीं है, कुछ भी नहीं है, उनका पक्ष कोई भी नहीं सुन रहा है। और एक औरत और दूसरी औरत पे कहना, देखिए गाइस यहाँ औरत और औरत की ही लड़ाई है। लेकिन मैं ना sumitmahal से अभी भी बोलना चाहूँगी कि अगर sumitmahal मेरे वीडियो को देख रहे हैं ना तो आप जगत दीदी से शादी कर लीजिए। Manisha के व्यूअर्स लोग से भी मैं ये बोल रही हूँ कि आप लोग प्लीज़ अब जगत दीदी को ना बेसी मत बोलिए, नहीं तो वो भड़क गई तो Sachin आपको पता ही है उन्हें वहीं चले जाएंगे। क्योंकि Sachin के जगत दीदी लक्की तो बहुत है मैं बोलूँगी, क्योंकि उनको उसको Sachin जैसा प्यार करने वाला आशिक और ना sumitmahal जैसा ना शादी करने वाला पति मिलने वाला गाइस, क्या वो बंदा है ना, आप उसकी पर्सनालिटी को देखिए। वो ना इंस्टाग्राम पे स्टोरी लगाया था कि अभी कंडीशन कुछ ऐसा हो गया है ना कि बोलने के लिए बहुत कुछ है पर बोल नहीं पा रहा हूँ। तो क्या उसकी भी कुछ मजबूरियाँ हैं, क्या उसको भी मजबूर किया गया है साथ देने के लिए? क्या आखिर उनकी क्या मजबूरियाँ हैं, वो क्यों चुप है? क्योंकि वो ना मुझे जहाँ तक लगता है ना जगत दीदी को प्यार बहुत करते हैं, क्योंकि आप लोगों ने देखा होगा जब शादी हुआ था ना तब से ही उन्होंने चोरी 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 अखियाँ लड़ाई करना, जो मैंने तो तेरी तरह मैंने पहनी नहीं चूड़ियाँ, वो किसी की ना बात नहीं सुनना चाहते थे। हर एक एक दो reaction चैनल पर मैंने सुना है कि वो जा कमेंट भी करते थे। और कल तो उनकी एक कॉल रिकॉर्डिंग भी लीक हुई थी, लेकिन वो जो कॉल रिकॉर्डिंग लीक हुई थी ना गाइस, वो बिल्कुल भी फेक थी, क्योंकि फेक लोगों की भी कमी नहीं है। लेकिन मैं अब यही बोलूँगी ना, जो चल रहा है ना प्रपंच ख़त्म हो जाना चाहिए। sachinmanisha अपना शादी कर रहे हैं, करें शादी, लेकिन अगर Sachin को यही करना था ना, तो अगर सच में Sachin तुम प्यार कर रहे थे ना तो तुमको ना नहीं बदनाम करना चाहिए था। चलो तुमने तो कर ही दिया है, लेकिन हम सुमित जी से यही बोलना चाहेंगे, अगर आप मेरे वीडियो को देख रहे हैं ना तो प्लीज़ इस अगर ना जगत दीदी आपसे शादी करना चाहें तो आप उनको छोड़िएगा मत। जब Sachin को Manisha अपना सकती है तो आप जगत दीदी को क्यों नहीं अपना सकते हैं? और मैं कहीं भी ये नहीं बोली हूँ कि जगत दीदी गलत नहीं है, लेकिन कुछ तो ऐसा है आखिर जगत दीदी और ये लोग सब लोग चुप क्यों हैं, या तो आखिर क्यों चुप हैं आप बताइए। जो बार बार ना आ जाती थी ब्लॉग लेकर, लाइव लेके, वो आज ना किसी को धमकी नहीं दे रही हैं। आप समझ रहे हैं आप लोग ना कि किसी को धमकी नहीं पड़ रहा है, किसी को ना वार्निंग नहीं दिया जा रहा है स्ट्राइक का, सब कुछ एकदम चुप चुप क्यों है? तो आप लोग से रिक्वेस्ट है ना, जो भी sachinmanisha के फॉलोअर्स हैं, अगर चाहते हैं sachinmanisha का ये होना तो जगत दीदी को ना आप लोग गाली देना छोड़ दीजिए, क्योंकि मुझे ना ये मैं आपको बार बार बोल रही हूँ, अभी भी जगत दीदी रिटर्न आएंगी तो Sachin भैया ना आपके चले जाएंगे, ये मुझे पूरा भरोसा है। आगे आप लोगों की मर्जी, आप लोगों का ये। और मोनिका जी अभी बीच में आई हैं बोल के सब कुछ मैटर शांत है, लेकिन बार बार कोई मोनिका नहीं आ सकती है किसी की प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए। और इस बार जगत दीदी हैं तो दूसरी बार कोई और भी हो सकती हैं। लेकिन एक वाइफ के संग गलत हुआ था, लेकिन मैं बार बार अभी भी यही बोल रही हूँ कि डेढ़ साल से ये वाइफ जो खुद पैसा कमाती थी, जो सब कुछ उसके हाथ में था, तो वो शांत क्यों थी? क्या उसको भी ना ऊपर जाने का मतलब आप समझ रहे हैं ना, समझ गए हैं, I hope कि आप समझ गए होंगे। उनको भी धमकी दिया जाता होगा कि अगर तुम बोली या कुछ ऐसे तो फिर हम ऐसे कर लेंगे, या क्योंकि आपने खुद सुना है कि Manisha ने खुद बोला है कि जब मैं उनके घर गई थी तो मेरे सामने मेरे पति को लेकर चली गई, पर मैं कुछ नहीं करने सकी। तो आप समझ ही सकते हैं इनका रिश्ता कैसा था। लेकिन अभी भी मैं बार बार बोल रही हूँ, अगर ये एंगेजमेंट से ना Sachin को भगाया नहीं जाता, Sachin के संग ना बेइज्जती नहीं हुई होती, तो आज Sachin एक काम नहीं करता। और जगत दीदी के भाई ने वही काम किया है जो कोई किसी का भी भाई करेगा, जिसको पता होगा कि हाँ मेरी बहन के संग इसका रिश्ता चल रहा है और वो मेरे घर में आया है, शादी में आया है, तो कोई भी उसको भगाएगा ही भगाएगा। अब आगे इन लोगों की मर्जी जो भी हो, देखिए हम लोग पहले जब जो जैसा सही लगता है तो सही, जो गलत लगता है गलत बोलते हैं। Manisha स्टैंड ले रही है सही है, लेकिन मेरे कहने का मतलब है प्यार तो दोनों तरफ से हुआ था, तो दोनों की गलती है।
और मैं ये चीज़ मानती हूँ कि वो एक विधवा हैं, उनको बहक मतलब उनके पास तो कोई सहारा नहीं था। चलो उन्होंने Sachin को सहारा बनाया, पर Sachin की भी गलती है कि Sachin के पास तो इतनी खूबसूरत बीवी थी तो उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था। और सारा न सच का सच और, और ना बहुत लोग ये बोल रहे हैं कि उन दोनों की शादी टूट चुकी है। और ना आ, ये तो जो क्या बोलते हैं आज आ, जगत दीदी के ना मतलब ससुराल वालों से भी reaction चैनल वालों ने जब क्वेश्चन उठाया तब जाकर उन्होंने कम्युनिटी डाली कि महल फैमिली से मैं माफ़ी चाहती हूँ और कोई भी ना फैसला लेने के लिए वो स्वतंत्र हैं तो उन्होंने बोल दिया है कि वो कोई भी फैसला ले सकते हैं। अब देखते हैं कि उनके, उनकी सगाई, उनके ननद के चैनल से ना सारी सगाई की वीडियो डिलीट हो चुकी है, फ़ोटो वगैरह सब डिलीट हो चुका है। तो इसका अनुमान आप लोग लगा लीजिए कि क्या शादी टूट गई है। और सोचिएगा इस एक मिनट के लिए सोच लीजिए, अगर ना Sachin और आशीष तिवारी जी का शादी हो जाए तो एकदम ना बड़ा मिलियन मिलियन में दो दो मिलियन तीन तीन मिलियन व्यूज़ आएँगे गाइस। और हम लोग reaction चैनल वालों का भी नाम कंटेंट पे कंटेंट करें, क्योंकि लोग पायल मलिक, गोलू मलिक बनने वाले हैं तो देखिए क्या होता है। और इस इसका एंडिंग होप कि अच्छा हो, Sachin और Manisha हैप्पी हैप्पी एंड करें। और यहाँ पर ना sumitmahal जी और ना जगत दीदी दोनों भी हैप्पी हैप्पी एंडिंग हो, हम तो यही चाहेंगे। और कोई किसी का गाली गलौज ना करे। और इस सोशल मीडिया पर जो तमाशा लगा कर रखा है ना, पब्लिक हमारे माइंड के साथ जो खेला जा रहा है ना, ये गेम को ख़त्म किया जाए। क्योंकि देखिए जगत दीदी ना चुप रहने वाली में से नहीं है, लेकिन आप खुद सोचिए ऐसा क्या हुआ है कि वो शांति से बैठी है और एक दिन में ही, एक दिन में ही सबके वीडियो कैसे आ गए, किसी के माफ़ी के वीडियो आ गए तो किसी के स्वतंत्रता के आ गए, तो किसी को सरिता जी से माफ़ी मांगना है तो किसी को नीतू जी से माफ़ी मांगना है, किसी को Sachin से माफ़ी मांगना है, Sachin को उनसे माफ़ी। आखिर एक दिन में ही सब कुछ कैसे चेंज हो गया, थोड़ा आप लोग दिमाग लगाइए। और इतनी जल्दी sachinmanisha की शादी की तैयारी भी शुरू हो गई, ये भी दिमाग लगाइए आप लोग। और शादी होगी भी ना तो उसी डेट पे होगी, आप लोग देख लीजिएगा, आप लोग ये याद रखिएगा, सेम डेट या एक दिन आगे पीछे होगा, सेम कंटेंट होगा, सब कुछ होगा। लेकिन हमारा एक ही कहना है ना, जितने लोग कमेंट कर रहे हैं उनको भी पेमेंट मिलना चाहिए। जितने लोग चैनल पे सबके कमेंट कर रहे हैं, जो व्यूवर्स हैं, इतने दिन से ना बहुत हम लोग परेशान हुए हैं व्यूवर्स एज ए सब्सक्राइबर। और आयरन लेडी ना कोई किसी का नाम नहीं देगा, ना Manisha को देगा, ना इनको देगा, ना मेरे को देगा, किसी को नहीं। हमारे देश की आयरन लेडी एक ही थी, एक ही हैं और एक ही रहेंगी। तो आयरन लेडी की आप लोग बदनामी ना करें, इनको आयरन लेडी आयरन लेडी बोल के। लेकिन गाइस यहाँ पे बहुत बड़ा परपंच होने वाला है और आप ना मोबाइल में किसी के नाम को भी ना किसी के नाम से सेव कर सकते हो, ये भी ऑप्शन होता है। तो अगर आप लोगों को वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक, सब्सक्राइब और शेयर कीजिए।